Hello my dear learners, hello my dear students, मैं संदीप सारण बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका SK Classes के यूट्यूब चैनल पे। आज हम फिर से पढ़ने जा रहे हैं बेटा BANKING के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तीन वीडियोस बन चुकी हैं BANKING के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, और बेटा पांच वीडियोस बन चुकी हैं आपके पैसेज की, BANKING में जो पैसेज आते हैं उनकी, है ना। तो आज हम फोर्थ क्लास पढ़ने वाले हैं जिसके अंदर बहुत अच्छे क्वेश्चंस पढ़ेंगे, कॉमन एरर के, Cloze Test के, है ना, फिलर्स के, है ना, काफी अच्छे क्वेश्चंस हो गए। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी की हमारी क्लास को। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। In the given question one word is in the sentence is printed. देखो पहला क्वेश्चन क्या है, 11 से स्टार्ट होगी, वैसे 1 से लिखना था मुझे, चलो कोई नहीं। The US has ADEPT adapt many foreign foods to better suit the taste of Americans. आपको बताना है, आपको एक बात बतानी है कि इस ADEPT की जगह कौन सा वर्ड सब्स्टिट्यूट किया जा सकता है, कौन सा ऑप्शन इसके स्थान पे आ सकता है, बताना है आपको। ये ADEPT होता है, इसका मतलब बता दूं आपको क्या होगा। इसका मतलब होता है निपुण या कुशल, स्किल्ड वर्ड आपने सुना होगा, वेटरन सुना हो, एक्सपीरियंस्ड, डेक्स्ट्रस, है ना। वो ADEPT का मतलब होता है अडेप्ट, इसे निपुण कहते हैं। द यूएस हैज, अब इसके डायरेक्ट बाद बेटा ये कैसे आ जाएगा, इसका मतलब सर इसके स्थान पे कोई और वर्ड आना है, क्या आएगा, अडॉप्टेड। अडॉप्ट जानते हो, अडॉप्ट बेटा कि जब किसी बच्चे को गोद लिया जाता है, गोद लेना होता है, अडॉप्ट। अच्छा, एडवेंट भी नो, एडिकेट पर्याप्त, हैज मैनी, एडिकेट कैसे आ जाएगा, हैज और हेड के बाद we three आएगा, गोद लेना नहीं आएगा बेटा, क्या A D A P T E D, adapted. इसका मतलब होता है अनुकूल बनाना, ढाल लेना। US has adapted many foreign foods to better suit, है ना, उन्होंने ढाल लिए हैं, अनुकूल बना लिए हैं क्या, कई फॉरेन फूड्स। तो बेटा यहाँ पे अडॉप्टेड की बजाय अडेप्टेड बिल्कुल सही रहेगा। ये ADEPT बिल्कुल गलत था, है ना, इसको इससे रिप्लेस करना था, हमारा सेकंड आंसर आ जाएगा, है ना। वो अडेप्टेड हो चुके हैं, हैबिचुएटेड हो चुके हैं, ठीक है ना, मैनी फूड्स, फॉरेन फूड्स के, है ना। तो आपको इसका सेकंड आंसर बिल्कुल सही है। एडिकेट नहीं होगा, एडवेंट नहीं होगा, अडॉप्टेड नहीं होगा। नेक्स्ट आपको फिर से बताना है कि एंटरटेन के स्थान पे कौन सा वर्ड आ सकता है। The gender performance he plays is intended to entertain his audience into betraying her innermost feelings. देखिए इनरमोस्ट फीलिंग्स होती है अपनी आंतरिक फीलिंग्स। अच्छा, वो अपनी ऑडियंस को कहां पे ले जाता है, इनटू बिट्रेइंग। बिट्रे समझते हो, धोखा देना, ठीक है, क्या होता है, धोखा देना, कि वो अपनी इनरमोस्ट फीलिंग से वो बंदा धोखा देता है अपने ऑडियंस को। और यहां पे द जेंडर परफॉर्मेंस सब्जेक्ट है और फिर ये जुड़ेगा बेटा इज से। The gender performance he plays is, so gender performance is intended to entertain his audience into betraying her innermost feelings. वो ऑडियंस को अपनी आंतरिक फीलिंग छुपा करके कुछ और दिखाना चाहता है।
अपनी इनरमोस्ट फीलिंग छुपा करके कुछ और दिखाना चाहता है। इसका मतलब बेटा वो अपने ऑडियंस को क्या कर रहा है? बिगाइल कर रहा है बेटा। इसका मतलब भी होता है क्या? धोखा देना। क्या होता है? धोखा देना। और वैसे आगे की लाइन आपको बता भी रही है कि वो अपनी इनर मोस्ट फीलिंग्स को छिपा करके अपने ऑडियंस को बिगाइल करना चाहता है। Gender performance is intended to beguile his audience into betraying her innermost feelings. ठीक है जी। काजोल का मतलब चापलूसी करना होता है, चापलूसी करना। परसुएड होता है बेटा किसी को मनाना। अब मनाना राजी करना क्यों नहीं है, ये पॉजिटिव सेंस है, लेकिन आगे कह रहा है धोखा दे रहा है, तो इसके हिसाब से परसुएड जो पॉजिटिव वर्ड होगा कैंसिल हो जाएगा, चापलूसी करना कैंसिल हो गया। अमेचर क्या होता है? शौकीन आदमी होता है, कैंसिल। ठीक है। बिट्रे, यहाँ पे एक वर्ड और दिया गया बेटा, क्या? बिट्रे। अच्छा, एक बिगाइल है और एक बेटा क्या है, is intended to betray his audience. अच्छा, एक इसका मीनिंग बेटा बिट्रे का भी होता है अपना रूप बदलना, कुछ इस तरीके से, ठीक है ना। लेकिन अभी के लिए इस बिगाइल का मतलब धोखा देना, भ्रमित करके, भ्रमित करके धोखा देना, बिगाइल बिल्कुल सही रहेगा बेटा, आप सीधा बिट्रे नहीं लगा सकते, ये, ये चीट भी होता है वैसे, ठीक है ना। तो आपको आंसर करना पड़ेगा बिगाइल, ठीक है ना। तो वो क्या करता है, is intended to beguile his audience into betraying her innermost feelings. Thirteenth, the shock of the king's death had disrupt. पहले मैं डिसरप्ट का मतलब लिख दूँ। इसका मतलब होता है बेटा किसी चीज को भंग करना, ठीक है, कोई चीज बिगाड़ना, ठीक है, अव्यवस्थित करना, अव्यवस्थित करना, ठीक है, भंग करना, ओके। तो जो राजा की जो मौत थी ना, उसका जो सदमा था, had disrupt the royalist cause, वो रॉयलिस्ट कोज को डिसरप्ट कर चुका था। अब इस डिसरप्ट को बेटा चेंज करना पड़ेगा। सर यहाँ पे क्या है, वो भंग कर चुका था? नहीं सर, इस हेड के बाद वी थ्री आएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, सिंटेक्स रॉन्ग। एनर्जाइज्ड होता क्या आप मान लेता, ऑनर्ड होता मान लेता, लेकिन ये, ये जो है बेटा ये वी वन आ गया, ये ऑनर नाउन आ गया, सिंटेक्स नाउन आ गया। हैज हैव हैड के बाद में आना था कि जो मौत, राजा की मौत का जो सदमा सा हैड, उस सदमे ने रॉयलिस्ट कोच को क्या कर दिया, इनर्वेटेड कर दिया बेटा, क्या कर दिया, इनर्वेटेड। और इनर्वेटेड का मतलब होता है बेटा W E A K E N, है ना, ई डी लगा दो, वीकन्ड कर दिया, कमजोर कर दिया। जो राज में बैठे बंदे थे राजा की मौत के बाद, जो रॉयलिस्ट कोच है बेटा, उसको राजा की मौत का जो सदमा था, had, had enervated, had enervated the royalist cause. और वैसे भी हैज हैड के बाद वी थ्री आएगा। इन चारों में से बेटा कौन सा है, फोर्थ, कौन सा है, फोर्थ, है ना, डिस्टर्ब नहीं होगा वहां पे, भंग कर चुका था, नहीं।
Fourth, the retired operator enjoyed monopoly rents. अच्छा, रिटायर्ड ऑपरेटर ने एंजॉय किया किस चीज को, क्या एंजॉय किया? Monopoly rents and didn't want. अच्छा, ये रिटायर्ड ऑपरेटर डिडंट वांट, चाहता नहीं था टू गिव अप, गिव अप होता है त्यागना या छोड़ना, ये छोड़ना त्यागना नहीं चाहता था दिस स्पेशल स्टेटस। मतलब जो रिटायर्ड ऑपरेटर था उसने एंजॉय किया मोनोपोली रेंट्स को, और ये रिटायर्ड ऑपरेटर नहीं चाहता था छोड़ना इस स्पेशल स्टेटस को। आपको बताना रिटायर्ड के स्थान पे कौन सा वर्ड आएगा। शाबाश, चार ऑप्शन, आंसर कीजिए, बनाइए। मैं साइड हो जाता हूं, आप आंसर करो। देखो, इनकैंडेसेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है A R D E N T, ardent. Ardent बोले तो इसका मतलब होता है उत्साही। उत्साही से नहीं समझे तो समझ जाओ, अर्डेंट और इनकैंडेसेंट का मतलब होता है, मतलब होता है इंथुजियास्टिक, इंथुजियास्टिक, ठीक है। अच्छा, क्लमजी और इनकॉम्पिटेंट का लगभग कुछ एक जैसा मतलब है। असल में इनकॉम्पिटेंट को अयोग्य कहते हैं और क्लमजी का मतलब होता है जो बंदा स्किल नहीं है, इनएक्सपीरियंस्ड कहा जा सकता है, इनएक्सपीरियंस्ड। तो जो रिटायर्ड जो ऑपरेटर है वो इनएक्सपीरियंस्ड और अयोग्य तो रहा नहीं होगा, काफी एक्सपीरियंस हो गया होगा उसका। इनकैपेबल ने फिर से नेगेटिव सेंस दे दी, अयोग्य, गलत हो गया। बेटा जो रिटायर्ड ऑपरेटर इंजर्ड है, यहाँ पे रिटायर्ड के स्थान पे सबसे सही आंसर बनेगा ऑप्शन फर्स्ट। और ये इनकम्बेंट कौन होता है? इनकम्बेंट वो होता है बेटा जो ऑफिस बियरर होता है। कौन होता है? ऑफिस बियरर, जिसके पास ऑफिस होता है। इनकम्बेंट की वैसे सही हिंदी निकलती है स्टूडेंट पदग्राही, जिसके पास पद होता है। जैसे अब हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं नायब सिंह सैनी, बेटा वो इनकम्बेंट है, और वो जो सरकार जो चला रहे हैं, जो राजपाट चला रहे हैं, उसे इनकम्बेंसी कहा जाता है, इनकम्बेंसी टेन्यूर आपने सुना होगा। तो यहाँ पे जो इनकम्बेंट ऑपरेटर था ना, जिसके पास ऑफिस था, पद था, उसने एंजॉय किया था मोनोपोली रेंट्स को, और वो नहीं चाहता था जो चीज उसने एंजॉय की वो उस, उस स्पेशल स्टेटस को क्या गिव अप करना। तो यहाँ पे दी इनकम्बेंट ऑपरेटर आएगा, ना कि रिटायर्ड ऑपरेटर, ठीक है ना। तो इसके स्थान पे कौन सा वर्ड आना था वो बताना था, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्लमजी, अयोग्य बंदे ने तो नहीं चाहता था अपना स्पेशल स्टेटस छोड़ना, छोड़ना। अगर वो अयोग्य ही होता ऑपरेटर तो बेटा उसे स्पेशल स्टेटस किस बात का मिलता। तो इनकम्पिटेंट, क्लमजी, इनकैपेबल और इनकैंडिसेंट। इनकैंडिसेंट होता है वैसे उत्साही, जोशीला। अब जोशीला उत्साही ऑपरेटर मैं बोल नहीं सकता, यहाँ पे क्या बोलूंगा, इनकम्बेंट, ऑफिस बियरर जो होता है ना, वो नहीं चाहता था स्पेशल स्टेटस को छोड़ना, कुर्सी पे जमा जमा रहना चाहता था, बस कुर्सी पकड़े रखो, बैठे रखो।
अब देखना सर आगे क्या है। In this question a sentence has been divided into five parts A B C D E. Read the sentence to find out whether there is any grammatical error in it. ये बेटा ग्रामेटिकल एरर के क्वेश्चन है, चलिए पढ़ते हैं। अगर आपको लगता है कोई एरर नहीं है तो आंसर क्या आ जाएगा? No error. The programme infrastructure for resilient island states will be implemented among two zero two two to fifteen countries in three uh, geographic regions. बनाइए भाई, बनाइए, शाबाश, क्या बनेगा बेटा? बहुत गजब क्वेश्चन है। आपने आज तक ये तो सुना होगा कि बिटवीन का पेयर एंड से बनता है और बोथ का पेयर एंड से बनता है, सुना है ना? अब जिस बच्चे को इस क्वेश्चन की हिंदी नहीं बनानी आती वो भी BANKING में क्वेश्चन करके आएगा अगर उसके ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट अच्छे हैं। अभी बेटा अमंग का आज तक पेयर इंग्लिश के इतिहास में एंड से बना ही नहीं। बिटवीन 2022 एंड 2030, 2022 से 2030 के बीच अमंग किसके बिटवीन आना है। सी पार्ट में गलती है, किसमें? सी पार्ट में, क्योंकि ऊपर वाला ए ऑप्शन यहां तक, फिर बी यहां तक, ये लाइन सी यहां तक। बेटा गलती किसमें? सी में। सी आंसर आ गया। बताओ कितना गजब क्वेश्चन था। बिटवीन का पेयर एंड से बनना था, अमंग का पेयर एंड से बना रखा है। Next, Mahendra Singh Dhoni over the next decade herald a new era for Indian cricket. बेटा एक बात बताइए, हेराल्ड का मतलब होता है टू स्टार्ट समथिंग, किसी चीज की योजना बनाना, कुछ शुरू करना। इंडियन क्रिकेट के लिए नया इरा शुरू करेंगे महेंद्र सिंह धोनी। अच्छा ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो गई ना, एक बार कोमा लाइन को डिस्कनेक्ट करेगा, एक बार कोमा कनेक्ट करेगा। ये वर्ब है किसके लिए? महेंद्र सिंह धोनी सब्जेक्ट के लिए। महेंद्र सिंह धोनी सब्जेक्ट और एम एस धोनी के लिए वर्ब आगे बेटा हेराल्ड। या तो इसकी पास्ट फॉर्म लिखता हेराल्डेड, लेकिन ओवर द नेक्स्ट डिकेड लिख रखा है अगले मतलब 10 सालों तक। बेटा या तो इसे एस या ई एस लगाओ, हेराल्ड्स करो, ठीक है, या फिर विल हेराल्ड करो, या फिर हैज हेराल्डेड करो। बेटा अकेला हेराल्ड गलत है, यहां पे ये वर्ब बिल्कुल गलत आ रही है, इसे विल हेराल्ड करना पड़ेगा या फिर हैज हेराल्डेड करना पड़ेगा। कहने का मतलब ए पार्ट में तो गलती नहीं है, तो गुरुजी गलती बी पार्ट में, गलती बी पार्ट में। और बेटा कोई ऐसा टाइम डिनोटिंग वर्ड नहीं है, ठीक है, वो था ओवर द नेक्स्ट डिकेड, वो नेक्स्ट आगे की बात कर रहा है, आगे आने वाले सालों में एक नया इरा देंगे इंडियन क्रिकेट को, तो नया इरा देंगे, उसकी शुरुआत करेंगे, तो बेटा विल आना चाहिए था। इसका मतलब सर गलती बी पार्ट में, डन, बाकी कोई गलती इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए, शाबाश, काफी अच्छा क्वेश्चन है, बनाओ भाई।
Expert says that halting the financial financing of these coal petrol projects. अच्छा, एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर आपने रोक दी ना, रोक दी क्या, फाइनेंसिंग मतलब पैसा अगर रोक दिया किनका, ऑफ दीज कोयल प्रोजेक्ट्स, ये जो कोयले के प्रोजेक्ट्स हैं इनका, अब्रोड जो विदेश में है, इज अ गुड स्टार्ट, यह गुड स्टार्ट है। क्या गुड स्टार्ट है? हाल्टिंग द फाइनेंसिंग, ये सब्जेक्ट हो गया, इज अ गुड स्टार्ट, ये एक अच्छी शुरुआत है। But adding that the, but adding, लेकिन ऐड करते हुए, अरे बेटा एडिंग क्या ऐड करते हुए, दैट नहीं आएगा, but adding the emissions they produce, student, but adding the emissions, adding the emissions they produce, है ना, जैसे आप काफी बार लिखते हो ना, by adding water in it, ठीक है ना, after adding milk in it, तो ये एडिंग जो वर्ब है बेटा ये तो अपना क्या मांगेगी यहाँ पे, ठीक है ना, by adding what, the emission of, ठीक है ना, द एमिशन, तो दैट लगाने की आवश्यकता ही नहीं है, ये बीच में कंजंक्शन किस तरीके का आ गया, नहीं आएगा। By adding the emissions they produce, इसका मतलब दैट आएगा नहीं, गलती बी पार्ट में, गलती किसमें हो जाएगी, बी पार्ट में आ जाएगी, ठीक है, बाकी कोई दिक्कत इसमें है नहीं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये जो आर आया है ये एमिशंस के लिए आ गया, दे प्रोड्यूस, है ना। आगे देखते हैं, गलती बताइए एटीन्थ में, शाबाश, क्या गलती है? नाइटफॉल का मतलब असल में इवनिंग होती है बेटा, हरियाणवी हिंदी में एक वर्ड इस्तेमाल किया जाता है सांझ, ठीक है, उसे कहते हैं नाइटफॉल। अब बनाओ भाई, शाबाश, bringing clean renewable energy to low income countries would enable more women and girls to gain access to education, as without electricity they often lack the means to study after nightfall. बनाइए शाबाश, क्या गलती है भाई एटीन्थ में? Take your time, give me answer. कहता है कि bringing clean renewable energy to low income countries, ठीक है, और ये ब्रिंगिंग क्लीन रेन्यूएबल एनर्जी, इसके बाद में आएगा वुड इनेबल, ये एनर्जी योग्य बना दे कि ज्यादा महिलाओं और लड़कियों को to gain access to education, कि वो एजुकेशन तक पहुँच पाएँगे, एज जैसा कि विदाउट इलेक्ट्रिसिटी, बिना बिजली के, they often lack the means, है ना, बिना बिजली के उनके पास मीन्स, संसाधनों की कमी होती, to study after, to study after nightfall. बेटा कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, नो एरर, कहीं गलती की गुंजाइश ही नहीं बनती नजर आ रही भाई, ठीक है। वुड हेल्पिंग ऑफ, इसका सब्जेक्ट कौन, bringing clean renewable energy would enable man और वुमेन, कोई दिक्कत नहीं है। नाइनटीन्थ बनाइए, शाबाश, I want to tell him to be more open, to ignore the lure of advertised values, to pay attention when he is to pay attention, to pay attention. अच्छा ये कहता है I want to tell him to be more open, मैं उसे कहना चाहता हूँ कि वो थोड़ा ओपन रहे, टू इग्नोर द ल्यूर, है ना, बाकी की जो बातें ल्यूर जो बहकावा ऑफ एडवर्टाइज्ड वैल्यूज उनको इग्नोर मारे, एंड टू पे अटेंशन, और बेटा to pay attention to something, to pay attention और ध्यान दे, और पे अटेंशन, और पे अटेंशन के साथ टू आएगा, और किस चीज की तरफ ध्यान देना वो यहाँ पे आएगा, एस टी बोले तो समथिंग, तो to pay attention to when his loved ones are speaking, ठीक है, कि जब उसके जो प्यारे हैं, जो उसके प्रिय हैं, उसके खास लव्ड वंस आर स्पीकिंग, वो, वो क्या बोल रहे हैं, एज जैसा कि if it is the last time, अच्छा वो उन्हें ऐसे सुने, उनकी तरफ ऐसे ध्यान दे, एज जैसा कि, एज इफ मानो it is the last time, यह बिल्कुल आखिरी टाइम है, ही माइट हियर देम, कि भाई आप बेकार की बातें छोड़ो, आप किसी को फॉलो कर रहे हो उसको ऐसे सुनो कि लास्ट टाइम है, जिंदगी ऐसे जियो कि आखिरी दिन हो। इसका मतलब sir to pay attention to, to pay attention to, यहाँ पे टू प्रेपोजिशन आएगी, ठीक है, बी पार्ट में गलती है, बी पार्ट में गलती है बेटा, ठीक है। चलिए आगे क्या लिखा गया देखो, in the following question sentence is given with 5 words marked as A B C D E. अच्छा 5 वर्ड्स को ऐसे ए बी सी डी ई से मार्क कर रखा है। These words may or may not be replaced, ये वर्ड रिप्लेस किए भी जा सकते और नहीं भी प्लेस किए जा सकते, इन देयर प्लेसेस, अपने स्थानों पर। 4 ऑप्शंस विद डिफरेंट अरेंजमेंट्स, अच्छा 4 ऑप्शन दिए गए हैं, उनकी अलग-अलग अरेंजमेंट्स है। अच्छा देखो क्या है, 4 वर्ड्स हैं, वो आपस में रिप्लेस किए भी जा सकते, नहीं भी किए जा सकते, लेकिन उन्हें इस तरीके से प्लेस करना है, उन बोल्ड जो वर्ड को बोल्ड किया मिलेगा भी, कि एक मीनिंगफुल सेंटेंस बने, कि एक अच्छी स्ट्रक्चर, एक अच्छी अरेंजमेंट बने, ठीक है ना। ये देखो आपको करेक्ट अरेंजमेंट बनानी है किनसे, मेक द ऑप्शंस, इन ऑप्शंस के द्वारा, ठीक है। चलो क्वेश्चन क्या है देखते हैं, ये रहा। अब है ना पता है क्वेश्चन क्या है, ऐसे समझ नहीं आएगा, मैं बताता हूं। आपको देखना है कि रन कौन से वर्ड के साथ प्लेस होगा, पॉलीमर किसके साथ प्लेस होगा, एंड कहां आएगा, स्पेशल कहां जाएगा, ठीक है ना। इनको पांचों को आपस में अरेंज करके देखना भी कौन से से ये बन सकता है, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा किससे बनेगा भाई, ठीक है। ए और ए से तो शुरुआत नहीं हो सकती ना, run Indian institution, run Indian institution, मान लो आप ए को ए ही रखते हो तो run Indian Institution of Science many, पढ़ के देखना, run Indian Institution of Science, फिर बी मैनी, इसका मतलब ए के बाद ए की जगह ए और बी की जगह बी रखोगे तो सेंस नहीं बनी। अच्छा ए से स्टार्ट करना देखना, run Indian Institution of Science और फिर C polymer, run Indian Institution of Science polymer, ठीक है। बी की जगह क्या आ गया, सी रखना है ना, ए की जगह तो ए सही है, इसकी जगह सी रखना है, पॉलीमर, ठीक है। आगे पढ़ना टेक्नोलॉजी, और फिर यहां आएगा बी बी आ गया मैनी, फिर आ गया एंड, गलत, ये ऑप्शन गलत, ए से शुरुआत नहीं हो सकती, इसने बी से शुरुआत कर रखी है। और तीसरे और चौथे ऑप्शन में एक चीज बिल्कुल साफ नजर आ रही, बी डी ए और बी डी ए। इसका मतलब आपको कैसे पढ़ना है सुनो, पहले बी पढ़ो, बी मतलब मैनी, मैनी बी, ठीक है, उसके बाद में पढ़ना है डी, ठीक है, बी के बाद में, सॉरी बी से पढ़ोगे ना मैनी, अच्छा पहले सॉरी बी लाइन आएगी, सॉरी यहाँ पे बी लाइन आएगी, जैसे मैनी, जैसे कैसे मैनी, और फिर इसने डी से शुरुआत कर दी, मैनी प्रोग्राम्स, ठीक है, ऑन, मैनी प्रोग्राम्स ऑन, ठीक है, मैनी प्रोग्राम्स, देखो ऐसे पढ़ना है बी बोल के, ठीक है, फिर आपको बोलनी है लाइन, अच्छा डी बोलना था क्या यहाँ पे, नहीं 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 नहीं, सॉरी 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 सॉरी, अभी ध्यान आया, सॉरी, कैसे बदलना है देखना भाई, मैनी यहाँ पुट करोगे, इसने बी, बी को यहाँ रखोगे, ठीक है, बी में कौन है, मैनी, मैनी यहाँ आएगा, many Indian institution of science. और एक बात ये भी समझ सकते हो, मैनी अपने साथ प्लूरल नाउन लेगा, तो मैनी के बाद कौन आएँगे, इंडियन इंस्टीट्यूशन ऑफ साइंस, तो इसको ऐसे पढ़ोगे many Indian institution of science, मान लो मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ many Indian institutions of, many Indian institutions of science. इसके बाद में क्या चीज आएगी, अब देखो मैनी मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया, मैनी जो किसमें था, बी में था, many Indian institution of science and technology आएगा ना, एंड टेक्नोलॉजी, और बेटा अगर एंड आएगा यहाँ एंड, तो ये एंड क्या बना, एंड बना बेटा आपका डी, डी यहाँ गया, ऐसे बनेगा ये B D, many Indian institution of science and, and के बाद क्या लिखोगे, टेक्नोलॉजी, एंड के बाद क्या लिखोगे बेटा, टेक्नोलॉजी, ठीक है, many Indian institution of science, ठीक है, साइंस के बाद में वहाँ पे आ गया एंड, एंड के बाद बेटा टेक्नोलॉजी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, बी डी ए, ए कौन है, रन, हाँ यहाँ पे रन आएगा, ठीक है। अब मैं आगे लिख देता हूँ many Indian institution of science and, और यहाँ पे लिखा टेक्नोलॉजी। ये थोड़ा सा ना इसकी इंस्ट्रक्शंस मुश्किल है, बस समझना थोड़ा सा मुश्किल है बस ये, एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है ना, सॉरी टेक्नोलॉजी को अंडरलाइन नहीं करना था, टेक्नोलॉजी। अब इस पॉलीमर के स्थान पे आएगा run, many Indian institution of science and technology R U N run, और बेटा ये रन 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 क्या है, ए वाला था ना, ए यहाँ पे आ गया। अब ये बन रहा है बी डी ए, ठीक है, रन। अब आगे क्या लिखूं बताओ, एक ई सी आई या सी ई आई, अब देख लो भाई, सी पढ़ के देखना, many Indian institution of science and technology run polymer, run polymer, ठीक है, और फिर ई पढ़ के देखना, रन पॉलीमर, ठीक है, स्पेशल साइंस नहीं, कुछ और बनाओ, ई से देखो, many Indian institution of science and technology run, run special ठीक है, run special programme on polymer science, ये सेंस जो है ना इससे पहले ही आएगा, run special programme on polymer science, run, मैं यहां पे लिख देता हूं, run special programme, special programs on, on polymer science, ये बननी थी सही लाइन, पॉलीमर साइंस। अब देखो ये जो पॉलीमर वर्ड है ना, पॉलीमर किसको अंडरलाइन कर रहा था, सी को, सी यहां पे आया है, सी यहां आया है, ठीक है। और जो स्पेशल वर्ड है ना, स्पेशल वर्ड जो ई को बता रहा था, ई यहां आया है। अब इसको पढ़ के देखो, B D A E C, B D A E C, third is the right option, third is the right option, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है। तो ऐसे अरेंज करना है। अभी इस बीस क्वेश्चन में आपको जरूर दिक्कत आई होगी थोड़ी सी, है ना, कि सर कैसे अरेंज किया। अभी अगला क्वेश्चन है ना, अब थोड़ा सा आइडिया आ गया कि हाँ सर ऐसे होता है। 21 बताना मेरे को, इन वर्ड्स को अब आपस में कैसे बदलोगे, कहां कहां कौन सा वर्ड लिखोगे। अब, अब बनाओ, बनाओ during a, during a cattle तो बोलेंगे नहीं, ड्यूरिंग अ ये टाइम को बताएगा, ड्यूरिंग अ पीरियड सबसे पहले आ गया D, during a period D आ गया, during a period, period of, of what, during a period of, of के बाद में किसका पीरियड, वर्क को बदलना पड़ेगा किससे, during a period of drought, सूखे का period, during a period of, तो पीरियड यहां पे आ गया, डी यहां पे आया, ड्यूरिंग अ पीरियड, ठीक है, ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ, कौन सा पीरियड, ऑफ ड्रॉट, ड्रॉट यहां पे आएगा, ड्रॉट होता है सूखा, अकाल, ठीक है, during a period of drought, तो सर डी, डी के बाद कौन सा आ रहा है, ड्रॉट किसको बता रहा है, सी को, डी के बाद C, during a period of drought, ठीक है। Streams and rivers dried up, ठीक है, सूखे के दौरान स्ट्रीम्स और रिवर्स क्या होगी, सूखी। द डैश डाइड फ्रॉम, अच्छा कौन मरे होंगे, द कैटल, यहां पे आएगा, यहां पे ए आएगा, यहां पे ए आएगा, डी सी, अच्छा यहां पे मैं लिख दूं, लिख दूं अभी इसको, इसको यहां से हटा के यहां पे क्या लिख दूं, cattle, C A double T L E, cattle. अब इसको ऐसे पढ़ो, during a period of drought streams and rivers dried up, the cattle died from, है ना। तो कैटल कौन सा था, कैटल ए था ना, यहाँ पे अब हमने ए रखा है, सी के स्थान पे क्या रखा है अभी, ए, तो लिखो इसको D C A, D C A. पहले तो देख लो कहीं पे डी सी ए लगातार है, किस, किस में है डी सी ए, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, डी सी ए इसमें नहीं है, डी सी ए आंसर आगे भी बना के दिखा दूंगा, वैसे फोर्थ आंसर आ गया इसका। देखो कैसे, during a period of drought streams and rivers dried up and the cattle died from, और जो, अ, जानवर थे बेटा, जो पशु थे वो मर गए थे, फ्रॉम किससे मरे होंगे, थ्रस्ट, किससे मरे होंगे, थ्रस्ट, ठीक है, फ्रॉम थ्रस्ट। अब ई आएगा, ये रहा, किससे मरे, थ्रस्ट से, ठीक है। आगे पढ़ो, एंड, एंड रूइन, और बेटा क्या हो गए, बर्बाद हो गए, मर गए, है ना, रूइन बर्बाद हो गए, मर गए। लास्ट में, लास्ट में, लास्ट में डी सी ए ई और फिर अच्छा ये वर्ब भी रिप्लेस करना था ना, the cattle died from thirst and, and were ruined, and were ruined. बेटा बी यहाँ पे इस रुइन से पहले आना था, ठीक है, एंड वर रुइंड, ठीक है ना। तो ऐसे बनेगा बेटा D C A E B, D C A E B, अब बना के देख लो। During a period of drought, streams and rivers dried up, the cattle died, ठीक है ना, from thirst and, and were, were ruined, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आंसर आपका बन जाएगा। तो इस प्रकार से आपको अरेंज करना है, मीनिंगफुल स्ट्रक्चर बनाना है, थोड़े से मुश्किल है क्वेश्चन। अब जैसे ये देखो 22, a dog is completely environment, एक कुत्ता कंप्लीटली एनवायरनमेंट होता है क्या? गलत। और वैसे भी आगे कौन सी प्रेपोजिशन आ गई? ऑन। ऑन आ गई तो क्या आएगा? डिपेंडेंट ऑन। क्या आएगा? डिपेंडेंट ऑन। अब ऐसे बदलना है। अब मान लो, अब मान लो मैं इसको यहाँ पे कौन सा वर्ड आ रहा है मेरा? डिपेंडेंट। मैं इनको लिखते जाऊँगा फिर बनाऊँगा लास्ट में। A dog is completely dependent on, dependent यहां लिखा सबसे पहले क्या आया? ई, ठीक है, dependent on its, on its, on its health, health के ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा ई से कितने ऑप्शन स्टार्ट है पहले तो ये देख लो, ये स्टार्ट है, कैंसिल, बस यही काम करना है। पहले तो ये देख लो ई से कितने ऑप्शन स्टार्ट है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये स्टार्ट है, आंसर ही आ गया भाई साहब। अब पढ़ के देख लो सारा, इसने सी लिख रखा है के बाद सी कौन है? ऑनर। अब पढ़ के देखो, a dog is completely dependent on its, on its, E के बाद सी आएगा, बी आएगा नहीं, सी आएगा, इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा? ऑनर, ऑन इट्स ऑनर, अपने मालिक के ऊपर डिपेंड करता है कुत्ता। For all its, for all its, for all its, फिर डी आएगा, फॉर ऑल इट्स नीड्स, अपनी जरूरतों के लिए। फिर कहता है including the need for good, including the need for good, B, B बोले तो health, including the need for good health and a safe environment, है ना। ऐसे बदलने ये वर्ड आपस में। अगर आपको लगता है कि कोई वर्ड अपनी जगह पे सही रखा हुआ है उसे तो चेंज नहीं करना, बाकी बदलने हैं, ठीक है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, ई सी डी बी ए, और मैंने तो बस ई से अंदाजा लगाया, प्रेपोजिशन से पता चल गया मेरे को डिपेंडेंट ऑन आएगा। देखा ई से एक ही ऑप्शन स्टार्ट है, आंसर आ गया मेरा 23। अब इनको बदलना है सबको, अब इनको बदलना है भाई सब सबको। देखो we are told that the Taliban take over, apostrophe S के बाद में नाउन आता है, वैसे ठीक लिखा हुआ है। वी आर टोल्ड, हमें, अ, बताया गया that Taliban take over, Taliban ने जो कब्जा किया इन अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के अंदर, has, has aggressive, has have had के बाद यार या तो वर्ब की थर्ड फॉर्म आती और अगर एग्रेसिव लगाते तो बीन वगैरह आता, ठीक है। Afghanistan has been aggressive, aggressive हो चुका है, लेकिन यहाँ पे हैज हैव हैड के बाद we three, so we three आएगा तो आएगा तो सर क्या बनेगा? रिवाइव्ड। इसमें कहीं वी थ्री देख लो ना, तो वी थ्री ये ना इन्फिल्ट्रेशन, वी थ्री कौन है? रिवाइव्ड। इसका मतलब सर सबसे पहले ए तो अपनी जगह सही है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर करना क्या ये भी बता दूँ, इसके ऑप्शन कैसे हैं इनसे पता कर लो एक बार, ये क्वेश्चन किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। इसमें है ना कोई दो वर्ड एक दूसरे के साथ रिप्लेस होंगे, बाकी उसी जगह रहेंगे। कोई दो वर्ड एक दूसरे के साथ रिप्लेस होंगे, बाकी उसी जगह रहेंगे। जैसे अभी मैंने अंदाजा लगाया कि हैज हैव हैड के बाद वी थ्री बनेगा, ना हैज के बाद एग्रेसिव आ सकता, ना हैज के बाद टेक ओवर आ सकता, ना हैज के बाद इन्फिल्ट्रेशन आ सकता, हैज के बाद आएगा रिवाइव्ड। इसका मतलब आप डी को बदल रहे हो और एग्रेसिव की जगह लिख रहे हो ना, इसका मतलब डी बी या बी डी कुछ भी लगा दो आंसर। इन दो वर्ड्स को बदलेंगे, बाकी सारा सेम है। अब बदल के देख लो, हैज रिवाइव्ड सीरियस थ्रेट्स, ठीक है, कि अफगानिस्तान ने जो है बेटा वो रिवाइव पैदा कर दी एक तरीके से, सीरियस थ्रेट्स बहुत गंभीर समस्याएँ, of cross border infiltration, infiltration होता है मतलब घुसपैठ, फ्रॉम पाकिस्तान, पाकिस्तान से। While China our other tense neighbour, हमारा दूसरा सबसे खतरनाक पड़ोसी चाइना, टेंस नेबर मतलब हमेशा हमें टेंशन में रखता है, हैज बीन इंक्रीजिंगली, और चाइना देखो चाइना हैज बीन इंक्रीजिंगली क्या aggressive over the past year. अब एग्रेसिव यहां आएगा, इसका मतलब सर बी को और डी को आपस में बदलना है, फिर सारा सेंटेंस ही हो जाएगा, और बी डी को आपस में बदलना है, आंसर थर्ड आ जाएगा भाई, क्या आ जाएगा थर्ड। अब 23 इसमें सॉरी 22 था क्या ये, 23, 23 दो बार आ गया क्या, ये सेम आ गया क्वेश्चन। 24, अब 24 में कोई दो वर्ड्स आपस में बदलो और मुझे बताओ क्या आंसर बनेगा, शाबाश। कोई दो वर्ड्स आपस में बदलो और मुझे बताओ क्या आंसर बनेगा, शाबाश। मुझे पता चल गया कौन से दो वर्ड बदलेंगे। As successive central and state administrations have found, अच्छा वो उन्हें वो पता कर चुके हैं, curbing illegal migration between coordinated action requires India and its neighbour. हम्म, ये तो सही बना हुआ ना, first at the political and then at the security level, ये सही बना हुआ है, सही बना हुआ है। फर्स्ट एट, सबसे पहले पॉलिटिकल लेवल पे and then at security level, इसमें कोई गलती नहीं है। अब है एक्शन रिक्वायर्स इंडिया, अच्छा एक्शन जो वो रिक्वायर्स मांगते हैं भारत एंड इट्स नेबर्स। बेटा मान लो भारत का पड़ोसी देश कोई रहा हो, मान लो बांग्लादेश लगा दिया मैंने यहाँ पे इट्स नेबर में। अब बेटा ये बिटवीन, अब जिस बच्चे को पता है अच्छे तरीके से कि हाँ एक पंगा पड़ सकता है, क्या हम एक पेयर बनाते हैं बेटा बिटवीन का पेयर एंड से, और ये बिटवीन यहां नहीं आएगा, ये बिटवीन यहां आएगा।
Between India and its neighbour, action between India and its neighbour, इसका मतलब सर अगर आप बिटवीन यहाँ पुट करोगे तो बी और सी आपस में बदले जाएँगे, बी और सी आपस में बदले जाएँगे। अब देख लो इलीगल माइग्रेशन, अब यहाँ पे लिखो रिक्वायर्स, इलीगल माइग्रेशन को जरूरत पड़ती है, रिक्वायर्स कोऑर्डिनेटेड एक्शंस, कि इलीगल माइग्रेशन अगर रोकना है तो कोऑर्डिनेटेड एक्शन होना चाहिए, मतलब मिला जुला एक्शन होना चाहिए। किसका? Coordinated action between India and its neighbour. भाई भारत के अंदर इलीगल माइग्रेशन हो रही है तो उसको रोकने के लिए बांग्लादेश, भूटान, नेपाल को कोऑर्डिनेटेड एक्शन है ना, अच्छे से चारों पाँचों देशों को अच्छे से मिलकर के रणनीति बनानी होगी। तो अगर कर्बिंग इलीगल माइग्रेशन, अगर हमें इलीगल माइग्रेशन को रोकना है, रिक्वायर्स, वो माँगता है, वो क्या माँगता है, वो कोऑर्डिनेटेड एक्शन माँगता है, मिला जुला सहयोग माँगता है, किसका? Between India and its neighbour. तो बिटवीन को रिक्वायर से बदलेंगे, बी को सी से बदला जाएगा, तब सेंटेंस क्या होगा, सही आंसर आ गया। ये थे बेटा आपके सारे के सारे क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए सॉरी सॉरी सॉरी, अभी एक दो क्वेश्चन और भी है। ये देखो भाई आगे भी थे आपके, Cloze Test आ गया बेटा, क्या आ गया, cloze test. Read the given passage, choose the correct answer for questions below. देखो ये रहा, हम्म, फर्स्ट और सेकंड में क्या आएगा ये आपको बताना है। A region in Australia's southeast was cloaked in sheets of web after, अच्छा वो सारा का सारा है ना शीट्स ऑफ वेब, मतलब जाले ही जाले से हो गए उसके रीजन के अंदर, ठीक है, जाले बन गए। आफ्टर फ्लड वाटर्स फोर्स्ड, अच्छा जब फ्लड वाटर ने, बाढ़ के पानी ने फोर्स कर दिया थाउजेंड्स ऑफ स्पाइडर्स, स्पाइडर्स, ठीक है, चींटियाँ वगैरह जो होती है ना, छत्ता वगैरह जो बनाती है, ठीक है, मधुमक्खी वगैरह बोल सकते हो आप इसे, ठीक है। तो स्पाइडर्स को क्या कर दिया कि एक शीट्स ऑफ वेब जो थी वो, वो क्लोक हो गई, वो बन गई, ठीक है, ये बहुत सारी शीट्स बन गई। क्या हुआ, जब, जब वो पानी जो था वो फोर्स उसने मजबूर किया, फोर्स किया थाउजेंड्स ऑफ स्पाइडर्स, ठीक है, हजारों सैकड़ों स्पाइडर्स को टू हायर ग्राउंड की वो ऊपर ग्राउंड पे पहुँच गए। कहने का मतलब क्या हुआ, बाढ़ का पानी आया, ये स्पाइडर्स है ना, ये जो मक्खी वगैरह या फिर ये मैं, मैं कह दूँ कि जो चींटियाँ वगैरह जो थी, स्पाइडर्स जो थी, ये पहले बिलों में थी, बाढ़ का पानी आ गया, अब ये बचने के लिए ऊँचे इलाकों पे चली गई, है ना, ऐसी चीज ढूंढ ली जहाँ पे वो बच सके, जहाँ पे पानी नहीं पहुँचा, ठीक है ना। Residents in Victoria's Gippslands region witness, यहाँ पे विटनेस का मतलब बेटा एक तो विटनेस आई विटनेस है ना, गवाह होता है, एक विटनेस गवाह होता है, आई विटनेस होता है, अपनी आँखों से सब कुछ देखने वाला। अच्छा ये कहता है जो रेजिडेंट्स थे ना, इन्होंने विटनेस, इन्होंने देखा, असल में यहाँ पे इसका मतलब होगा बेटा देखना, लेकिन वर्ब की सेकंड फॉर्म में देखा, इन्होंने देखा the dash after intense rain, क्या देखा इन्होंने, बहुत ज्यादा बारिश के बाद एंड हैवी फ्लडिंग, बहुत ज्यादा, अ, बाढ़ के बाद और बारिश के बाद rocked the area last week. अच्छा इन्होंने क्या देखा होगा बेटा, रेजिडेंट्स विटनेस दी डैश, क्या देखा इन्होंने, डिस्प्ले देखा, अपैथी देखा, विजन देखा, स्पेक्टिकल देखा, एप्रीहेंशन देखा, बताओ भाई क्या देखा इन्होंने? शाबाश, आंसर करो। डिस्प्ले बेटा असल में मोबाइल, लैपटॉप, उसकी डिस्प्ले होती है, इन्होंने डिस्प्ले नहीं देखी बारिश वगैरह होने के बाद में। अपैथी का मतलब होता है बेटा उदासीनता, उदासीनता। The apathy after rain rocked the areas last week, damaging dozens of homes, ठीक है, दर्जनों घर बर्बाद हो गए, and leaving two people dead, और दो लोग मारे गए, ठीक है। एप्रीहेंशन, एप्रीहेंशन का मतलब होता है बेटा शक या डाउट, इन्होंने शक या डाउट देखा, गलत। इन्होंने विजन, विजन होती बेटा सोच, कोई सोच देखी इन्होंने, रॉन्ग। बेटा इन्होंने स्पेक्टिकल देखा, स्पेक्टिकल होता है सीन, दृश्य, नजारा, ठीक है, माहौल, ठीक है, सराउंडिंग्स देखी इन्होंने, इसमें ये आएगा, स्पेक्टिकल आएगा। कब देखा? भारी बारिश के बाद, ठीक है, डैमेज हो गए बहुत ज्यादा घर वगैरह। फिर कहता है the water logged soil sent thousands possibly millions of spiders. जो वाटर लॉज जो सॉइल थी बेटा, ऐसी जो मिट्टी जिसके अंदर पानी वगैरह बहुत ज्यादा घुस गया, सेंट थाउजेंड्स हजारों, पॉसिबली मिलियंस ऑफ स्पाइडर्स है ना, लाखों स्पाइडर्स को सेंट भेज दिया, dash for refuge on plants, कि बेटा ये जो स्पाइडर्स थे ना जो धरती में बिलों में रह रहे थे, अब ये शरण लेकर के, रिफ्यूज होता है बेटा शरण स्थान, ठीक है, शरण लेना, कि अब इन स्पाइडर्स ने जैसे बिल के अंदर पानी घुस गया बाढ़ आने के बाद, इन्होंने शरण ले ली प्लांट्स के ऊपर, साइंस के ऊपर, है ना, इनके ऊपर शरण ले ली, and anything else above ground, और वो कोई भी चीज जो ग्राउंड से ऊपर थी ना उसके ऊपर शरण ले ली, कोई पत्थर है, कोई टेबल है, कोई पेड़ है, ठीक है, कोई दीवार है, कुछ भी, उसके ऊपर इन्होंने शरण ले ली। तो आपको बताना है the water logged soil sent thousands possibly millions of spiders dash for refuge. Second में बताना क्या आएगा, डैश फॉर रिफ्यूज। अच्छा ये स्पाइडर्स है ना, रिफ्यूज शरण के लिए क्या कर रहे थे? डीलिंग, डील कर रहे थे रिफ्यूज के लिए। डिसएरे भंग करना होता है, वंडरिंग कर रहे थे, गलत। मीडिएटिंग मतलब कोई हस्तक्षेप कर रहे थे क्या, ये कोई मीडिएटर के तौर पे काम कर रहे थे? बेटे स्क्रैम्बलिंग कर रहे थे। स्क्रैम्बलिंग, स्क्रैम्बलिंग होता है रेंग रहे थे, ये स्ट्रगल कर रहे थे, ये जूझ रहे थे। जब इतना बाढ़ का पानी आया तो रिफ्यूज शरण पाने के लिए पेड़ों पे, पौधों पे, anything else above the ground, उसके लिए स्क्रैम्बलिंग फॉर रिफ्यूज कर रहे थे बेटा। मतलब सर ये जूझ रहे थे, ये स्ट्रगल कर रहे थे। क्या कर रहे थे? स्ट्रगल कर रहे थे बेटा। कौन? स्पाइडर स्ट्रगल कर रहे थे। ठीक है सर, आगे देखो, We are constantly surrounded by spiders, हमें ना स्पाइडर से बहुत ज्यादा क्या है, सराउंडेड है, चींटियों वगैरह से, है ना, कीड़ी वगैरह से, जो कुछ भी, but we don't usually see them, ठीक है। कुछ ऐसे स्पाइडर्स होते हैं, कुछ ऐसी चीजें, लेकिन हम अक्सर उन्हें देखते नहीं है। They are hiding in the leaf, है ना, लीफ लीटर, है ना, पत्तों वगैरह के अंदर ही छिपे होते हैं, एंड इन द सोइल, ये मिट्टी में भी होते हैं spider. Lizzie Lowe, a post doctoral researcher, अच्छा लिजी लोवे इसका नाम है रिसर्चर का, ये मैकरीन यूनिवर्सिटी के अंदर है। रोट इन एन एक्सप्लेनर, इन्होंने एक एक्सप्लेनर में लिखा अबाउट द फिनोमिनन, इस फिनोमिना के बारे में। When these flood events happen, वो क्या लिखते हैं कि जब ये these, uh, flood events happen, जब ये बाढ़ वगैरह जब आती है, they need to, they need to, अच्छा अब जब बाढ़ वगैरह आती है तो दे नीड टू ने किस चीज की जरूरत पड़ती है बताइए। रिवर्बरेट होता है बेटा गूंजना, दे नीड टू रिवर्बरेट, गूंजने की जरूरत पड़ती है। They need to abide, abide होता है बेटा पालन करना, इसके साथ वैसे फिक्स प्रेपोजिशन बाय भी आती है लेकिन आगे बाय नहीं है, मैं कैंसिल करूँगा इस ऑप्शन को। They need to stay quickly up out of holes, they need to stay, अच्छा they need to resist, resist होता है बेटा विरोध करना, विरोध करते हैं quickly up of holes and they live in underground. अच्छा ये उन होल्स से, आउट ऑफ होल्स, होल से बाहर निकल आते हैं जिन होल्स के अंदर दे लिव इन अंडरग्राउंड, जो जमीन में जो आपके बिल वगैरह होते हैं उनके अंदर ही रहते हैं। अब क्या आएगा, they need to stay quickly up, they need to stay quickly up. अच्छा इन्हें जरूरत पड़ती है स्टे, स्टे का मतलब होता है बस थोड़े से टाइम रहे, ठीक है, फिर नीचे आगे। नहीं बेटा, दे नीड टू इवैक्यूएट, इवैक्यूएट का मतलब होता है बेटा वैसे जमीन खोदना। क्या होता है इवैक्यूएट का मतलब? जमीन खोदना होता है। बताइए भाई फटाफट से आंसर बताइए। ठीक है, और एक और बता दूँ मैं तुम्हें इसका मतलब, इसका स्टे का मतलब रहना, इवैक्यूएट होता है बेटा जमीन खोदना भी कुछ हो सकता है, लेकिन इसका एक मतलब और होता है। इवैक्यूएशन का मतलब होता है जगह छोड़ना, जगह छोड़ना, या फिर इसका मतलब होता है बेटा खाली करना, जगह छोड़कर चले जाना। तो बेटा जब ऐसे इवेंट आते हैं they need to evacuate quickly up, ये जगह छोड़ करके ऊपर चले जाते हैं बेटा, out of holes, they live in underground. Answer बनेगा इवैक्यूएट, जगह छोड़नी पड़ती है जब बाढ़ जैसे इवेंट आते हैं इन्हें, ठीक है। आगे देखो, दे कम आउट इन, इन मासे, बेटा इन मासे का मतलब होता है जनरली या फिर सामूहिक रूप से, ठीक है। वैसे मास बहुत ज्यादा नंबर को बताता है, ठीक है, ये बहुत ज्यादा नंबर में बाहर आते हैं। Use their silk to help them do that, ठीक है।
Baby spider use the same technique of letting out strands. अच्छा, जो बेबी स्पाइडर, जो छोटे स्पाइडर्स होते हैं वो भी सेम टेक्निक को यूज करते हैं, letting out strands on their silk. अच्छा, इनका कोई सिल्क वगैरह कोई पार्ट होता है ऑन देयर सिल्क है ना, उसके ऊपर स्टैंड करते हैं, नोन एज बैलूनिंग। अच्छा, इस स्किल को बैलूनिंग कहा जाता है। To catch the wind and disperse after emerging from egg. अच्छा, टू कैच द विंड, अच्छा जैसे ही विंड को कैच करते हैं डिस्पर्स आफ्टर, ठीक है, तितर बितर हो जाते हैं, इमर्जिंग फ्रॉम एग सेक्स, जब ये एग सेक्स से बाहर आते हैं। Simultaneous, uh, ballooning by thousands of spiders result in the blanket silk effect called gossamer. अच्छा, ये जो सिल्क सभी अपना सिल्क बाहर निकाल देते हैं और इसे बेटा क्या कहा जाता है, इस ब्लैंकेट सिल्क इफेक्ट को, इस पूर्णतः सिल्क इफेक्ट को कहा जाता है गोसमर, ठीक है, गोसमर इसे बोला जाता है, ठीक है। Ken Walker, senior curator of entomology at Melbourne Museum, told the media group The Guardian that the gossamer effect dash semi regularly in Victoria. अभी gossamer effect dash semi regularly in Victoria during the wet seasons in winter. अभी गोसमर इफेक्ट क्या करता है, सेमी रेगुलरली, मतलब सेमी रेगुलरली को आप बोल सकते हो वैसे इरे-, मतलब कुछ टाइम के लिए रेगुलर रहता है। इन विक्टोरिया, विक्टोरिया के अंदर during the wet season in winter, जब सर्दियों के अंदर वेट सीजन आता है ना, उस सीजन के अंदर ये जो गोसम इफेक्ट है ये सेमी रेगुलरली होता है। अच्छा, बताना है आपको क्या आएगा, effects dash, effects unlinks the guardians that the semi that the gossamer effect. अच्छा, क्या करता है आपको बताना है, हुक्स और एंकर्स, ठीक, अनलिंक्स, अनलिंक सेमी रेगुलरली ये तो नहीं बनेगा बेटा। सेपरेट तब आता जब कहीं फ्रॉम लिखा जाता, सेपरेट फ्रॉम नहीं है, ठीक है। अब या हुक्स और या एंकर्स, ठीक है, और बेटा यहाँ पे हुक और एंकर्स का मतलब होता है एग्जिस्ट करता है। ये जो गार्जियन या फिर जो सेमी इफेक्ट्स है बेटा, ये हुक्स और एंकर्स एग्जिस्ट करता है semi regularly in Victoria, exist करता है बेटा। ये हुक्स भी आ सकता है, एंकर्स भी आ सकता है, इसलिए मैं पांचवा ऑप्शन पिक करूँगा हुक्स और एंकर्स, ठीक है। मतलब जब ऐसे हालात पैदा होते हैं तो ये जो गोसम इफेक्ट है ये हुक्स करता है, एग्जिस्ट कर जाता है। There has been a massive flooding. अच्छा, पाँचवें क्वेश्चन पे आगे ना, आगे देखते हैं, इसका आंसर और बताना हमें। ठीक है, ये तो सिक्स था, सॉरी है ना, ये तो कौन सा था, सिक्स, ठीक है, फोर्थ, फिफ्थ, एक मिनट रुकना, सिक्स्थ का आंसर इसमें है, फोर्थ का आंसर इसमें, तो फिफ्थ कहाँ गया भाई, एक मिनट रुकना स्टूडेंट्स, एक मिनट रुकना, ये पहले का आ गया, ठीक है, और दूसरे का आ गया, ठीक है, स्ट-, अ, स्क्रैम्बलिंग फोर, तीसरे का आंसर आ गया इवैक्यूएट है ना, जगह छोड़ करके चले जाते हैं। फोर्थ का आंसर आ गया हुक सेमी रेगुलरली, ठीक है। और it dash on the tops of vegetation because it lighter than air. अच्छा अब यहाँ पे पांचवें का, लेकिन ये तो सिक्स्थ आ गया, तो यार पांचवें का मिस हो गया क्या? पांचवें का लगता है बेटा मिस हो गया यहाँ पे, सॉरी एक क्वेश्चन मिस हो गया लगता है, है ना। ये फर्स्ट का आंसर आ गया, हम्म, ये सेकंड ब्लैंक का हो गया, ये थर्ड ब्लैंक का आंसर हो गया, ये फोर्थ का आंसर हो गया। हाँ बेटा फिफ्थ का नहीं मिला यहाँ पे हमें, ठीक है। चलिए कोई नहीं, लास्ट वाला देखना पड़ेगा। The webbing will dash on its own, जो वेबिंग जो जाला होता है बेटा, will dash on its own, then the arachnids will likely soon disperse, ठीक है। जो वेबिंग होता है ना, locals were advised to leave the spiders alone, locals were advised, उन्हें एडवाइस किया जाता है to leave the spiders alone, कि उन्हें अकेला छोड़ दो। द वेबिंग जो जाला वगैरह होता है, जो वो अपने आप को उस बारिश वगैरह से बचा करके या फिर कुछ भी करने के लिए जो बुनते हैं, will dash on its own, वो अपने आप ही क्या हो जाएगा, वो जाला एक्टोन हो जाएगा, परवेड हो जाएगा। अमालगेट का मतलब होता है मिश्रित होना, मिश्रित किसी के अंदर मिल जाएगा, यूनिफाई एकजुट हो जाएगा, ठीक है। Head back to their underground homes, अच्छा ये हेड बैक का मतलब वापस लौटना, टू देयर अंडरग्राउंड होम, वो अपने अंडरग्राउंड होम में वापस लौट जाएँगे। And the arachnids will likely soon disperse, बनाओ बेटा, लाइकली सून डिस्पर्स, बताओ स्टूडेंट। मुझे लगता है यहाँ पे जो वेबिंग विल, जो जाला उन्होंने बना के रखा है बेटा, इसमें वेबिंग का आपको समझना पड़ेगा पहले थोड़ा सा। Sports the ग्रिस्प्लेन and which provide assistance to areas advice. अच्छा ये सून डिस्पर्स, ये सून डिस्पर्स हो जाएगा वो आर्कनिड्स, वो जाला वगैरह, ठीक है, विल लाइकली सून डिस्पर्स, गायब हो जाएगा। इसका मतलब जो वेबिंग है बेटा वो ब्रेकअप होगा, जो जाला होगा, जो वेबिंग जो बना रखी है, will breakup on its own, वो अपने आप ही ब्रेकअप हो जाएगा। और वे जो स्पाइडर्स है ना, head back to their underground home, वो अपने आप ही अपने अंडरग्राउंड होम के अंदर चले जाएँगे। यूनिफाई नहीं होगा, वो एक्ट भी नहीं होगा, परवेड भी नहीं होगा, क्या होगा बेटा, वो ब्रेकअप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ब्रेकअप। इसके अंदर पांचवा क्वेश्चन मिस था बेटा, ठीक है ना। आज की क्लास में इतना ही पढ़ेंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चन थे आपके BANKING प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे सारे के सारे, ठीक है ना। और ये आपकी चार नंबर क्लास कंप्लीट होती है, ठीक है ना। मिलते हैं कुछ और अच्छे क्वेश्चंस के साथ पांचवी क्लास के अंदर, ठीक है। Thank you so much for watching this video. इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।